Hello Friends, This is Friti and Welcome to my Channel आज इस वीडियो में आप जानेंगे भीम आप से जोड़ी कुछ खास बातें तो आईए सबसे पहले जानते हैं कि क्या है भीम आप भीम यानि भारत इंटरफेस फॉर मनी एक एप है जिसे National Payment Corporation of India NPCI ने लॉंच किया है यह एप UPI-based system पर काम करती है अब आप कहेंगे यह UPI क्या है UPI मतलब Unified Payment Interface यह NPCI द्वारा बनाया गया एक Internet Payment System प्लैटफॉर्म है इसी के जरिये दो लोगों में पैसे का लेंदेन हो पाता है आईए जानते हैं इस एप से आप क्या क्या कर सकते हैं इस एप से पैसे का लेंदेन करने के इलावा आप अपने बैंक का बैलेंस भी चेक कर सकते हैं आप अपने मोबाइल नमबर के साथ Customer Payment Address भी जोड सकते हैं BIMAP से QR Code स्कैन करके भी पैमेंट की जा सकती है B-Map में आपको अपनी क्या-क्या जानकारी देनी होगी B-Map इंस्टॉल करते समय आपको अपना मोबाइल नमबर और डेबिट कार्ड नमबर देना होगा और कार्ड के द्वारा ही बैंक को आपकी सारी डेटेल्स मिल जाती है B-Map की Money Transfer Limits क्या है B-Map से आप एक बार में 10,000 रुपे तक किसी के एकाउंट में भेज सकते हैं और 24 घंटे में जादा से जादा आप 20,000 रुपे तक किसी के एकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं क्या इस आप में Money Transfer के कोई Charges लगते हैं? जी नहीं इस आप में पैसे ट्रांसफर करने के कोई पैसे नहीं लगते लेकिन बैंक अपने UPI या IMPS ट्रांसफर फीस चार्ज कर सकता है भीम अप के लिए इंटरनेट होना जरूरी है इस आप की यह एक खास बात है कि यह आप बिना इंटरनेट के भी काम करता है इसके लिए आपको एक USSD कोड जो की स्टार नाइन नाइन हैश है डायल करके आप अपने ट्रांसेक्शन कर सकते हैं भीम अप से आप अपने कितने एकाउंट्स आपरेट कर सकते हैं इस एप से आप सिर्फ एक ही एकाउंट से पैसे का लेंदेन कर सकते हैं मल्टी एकाउंट एड करने का ओप्शन अभी इसमें नहीं है यदि आप किसी दूसरे एकाउंट से टांजेक्शन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मेन मेन्यू में एकाउंट सेटिंग्स को चेंज करना होगा वी मैप में आप कितनी भाशाओं में से चेंड कर सकते हैं जहां तक भाशाओं की बात की जाए अभी इस आप में केवल दो ही लेंगजिस की ओप्शन्स हैं हिंदी और इंग्लिश क्या भी मैप के लिए मोबाइल बैंकिंग अक्टिवेशन जरूरी है यह भी एक अच्छी बात है इस आप में जरूरी नहीं की आपके मोबाइल बैंकिंग सर्विस एक्टिवेट हो सिर्फ आपका मोबाइल नंबर बैंक से लिंक्ड होना चाहिए जिनका एकाउंट यूपी आई को सपोर्ट नहीं करता उनके साथ पैसे का लेंदिन कैसे होगा डोंट वरी जिनका एकाउंट यूपी आई को सपोर्ट नहीं करता आप उनको भी IFSC या MMID मोबाइल नंबर के जरिये भी पैसा भेज सकते हैं आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा प्लीज लाइक बटन पर क्लिक करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू